हेलो दोस्तों, Wazirx crypto exchange के जो यूज़र्स हैं और WazirX token के जो होल्डर्स हैं वो इस टाइम पे सबसे ज़्यादा परेशान होंगे, क्योंकि यही बात नहीं समझ में आ रही है ये Wazirx crypto exchange भैया ओन कौन करता है। क्योंकि यहाँ पर Binance के सीईओ ने क्लियर बोल दिया है कि भैया हमारा कोई मालिकाना हक नहीं है, लेकिन क्या ये एक्चुअल में है और अगर नहीं है तो मालिक कौन है इस कंपनी का, Zanmai लैब जो कि Wazirx को ऑपरेट करती है, उस बारे में समझने की कोशिश करेंगे। और ये सब कुछ जो निकल के आया है, जो ईडी की जो आप कह लीजिए रेड थी, उसके अंदर जो Wazirx के डायरेक्टर हैं या आप कह लीजिए Wazirx के जो एसेट हैं, बैंक बैलेंस हैं, लगभग चौंसठ करोड़ के वो इन्होंने फ्रीज किए हैं। एक एनबीएफसी कंपनी है या आप कह लीजिए मनी लॉन्ड्रिंग के केस के अंदर जो कि लोन प्रोवाइडर थी, और उसके अंदर कहा जा रहा है कि ये जो है ना, जो है गलत तरीके से पैसा ट्रांसफ़र किया गया है और इसकी वजह से यहाँ पे ये सारी बात शुरू हुई है। दोस्तों ये सारी बात स्टेप बाय स्टेप हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे यहाँ पर, और क्या हमें Wazirx exchange पे होल्ड करना चाहिए कि नहीं। सबसे पहले जब भी कोई ऐसे इशू होते हैं, अब Binance जिस जो एक्चुअल में हम समझते थे कि वो होल्ड ऑन करते हैं Wazirx exchange को, उन्होंने तो क्लियर कर दिया है कि भैया Wazirx पे अगर आपके फंड है तो आपको ट्रांसफ़र कर लेना चाहिए Binance के ऊपर, या आप समझ लीजिए अगर Binance पे आपको कॉन्फिडेंस नहीं है तो भैया अपने पर्सनल वॉलेट में आप ट्रांसफर कर लीजिएगा, क्योंकि if it is not your key not your crypto currency. आपके पास ताले की चाबी नहीं है तो समझ लीजिएगा उस ताले के अंदर जो कुछ भी है वो आपका नहीं है। ये चीज ध्यान रखिएगा, क्योंकि दो बातें निकल के आ रही हैं। Binance के जो सीईओ हैं सीजी, उनका कहना कुछ और है। यहाँ पर सब लोग इस टाइम पे पैनिक के अंदर हैं। तो सबसे पहले हमारी तो सलाह यही है, अगर आपको ये चीज़ों से दूर रहना है तो सबसे पहले इनका जो टोकन है उससे आप दूरी बनाइए, और अगर EXCHANGE पे आप ट्रेड कर रहे हो तो बेटर है अपने पर्सनल वॉलेट में रख लीजिएगा। सबसे पहली एडवाइस आपके लिए यही है हमारी तरफ से। अब स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को उम्मीद करता हूं अभी तक आपने लाइक कर ही दिया होगा। दोस्तों अब सिलसिलेवार तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। एक प्रेस रिलीज जारी की थी ईडी ने, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने, जो कि आप कह लीजिए जो ट्रांजैक्शंस होती हैं गलत तरीके से, उनकी जो जांच खासकर वो करती है फाइनेंस से रिलेटेड। यहाँ पे चीज़ निकल के आई है, चौंसठ करोड़ रुपए के लगभग उन्होंने डायरेक्टर हैं, उनके बैंक बैलेंसेस हैं, वो फ्रीज किए हैं, और यहाँ पर वो सारी बात वो इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। और ये मामला जो है आप समझ लीजिएगा पिछले एक दो साल से यहाँ पे चल रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर जब ये एक्शन लिया उसके बाद निकल के आया कि वह जो जो Binance के सीईओ हैं सीजी, उनका कहना है कि यहाँ पर एक क्विक थ्रेड हम बात करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग इनकरेक्ट तरीके से रिपोर्टिंग कर रहे हैं कि Wazirx और Binance को लेके। यहाँ पे इन उन्होंने क्लियर शब्दों में बोल दिया कि Binance जो है कोई भी इक्विटी ऑन नहीं करता ज़ेनमाई लैब की, जो कि ऑपरेट करती है Wazirx cryptocurrency exchange को और जो इनके ओरिजिनल फाउंडर्स ने स्टैब्लिश की थी। अब ये ज़ेनमाई लैब क्या है, सबसे पहले इसको समझते हैं। ज़ेनमाई लैब जो है एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है। बात यहाँ पे लाखों करोड़ों के एसेट आपने होल्ड किए हुए हैं और पेड अप कैपिटल यानी कि एक लाख रुपए है। पेड अप कैपिटल एक लाख आप समझ लीजिएगा, कल को कुछ होता है तो कम एक लाख की लाइबिलिटी, भैया वाह, ऐसा थोड़े ना होता। धीरे धीरे जब कंपनी बड़ी होती है तो उसकी जो कैपिटल है वो इंक्रीज करते हैं। अरे एक लैपटॉप ही आता है यहाँ पर एक लाख रुपए का जिससे आप ऑपरेट कर रहे होंगे। तो या आप यहाँ पे 2017 के अंदर इन्होंने जो है ये जो कंपनी बनाई थी, सारी डिटेल आपको ऑनलाइन मिल जाएंगी। इसके अंदर दो डायरेक्टर्स हैं। दो डायरेक्टर कौन कौन है, एक है Nischal shettly और दूसरा है समीर अब हनुमान म्हात्रे। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है दो चीज़ें। पहली चीज़, यहाँ पर जो सीजी का कहना है कि भैया ये दो जो डायरेक्टर हैं वही ऑन करते हैं जब ये ईडी का जो इशू निकल के आया उसके बाद में। अब यहाँ पर उनकी चीज़ें समझते हैं और उसके बाद जो Nischal shettly है उनकी क्या बात है, उनका क्या कहना है उसको भी समझेंगे। और उसके बाद में जब सीजी उनका क्या है, सब कुछ आपको धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप समझाने की कोशिश करेंगे। 21 नवंबर 2019 को Binance ने एक पब्लिश की थी पोस्ट, उन्होंने क्लियर कर दिया कि हमने एक्वायर किया है Wazirx, लेकिन ये जो ट्रांजैक्शन है वो कभी कंप्लीट ही नहीं हो पाई थी। उन्होंने अनाउंसमेंट कर दी, सारी चीज़ें बोल दी, लेकिन वो जो ट्रांजैक्शन थी, मतलब वो जो एक्विजिशन था, वो कभी कंप्लीट ही नहीं हो पाया था। और Binance जो है कभी भी किसी पॉइंट पे भी कोई भी ऑन नहीं करता है ज़ेनमाई लैब के शेयर्स, जो कि Wazirx के जो बात कर रहे हैं ना, Wazirx जो ऑपरेट करती है, ऑन करती है। तो उन्होंने तो अपना क्लियरली यहाँ पे बोल दिया है कि यहाँ पर जो ज़ेनमाई लैब्स के कोई भी शेयर ऑन नहीं करते। और अगर आप जाते हो ऑफिशियली देखते हो तो यहाँ पर दोनों जो हैं डायरेक्टर हैं वो ही सारे शेयर इसके होल्ड करते हैं, ओन करते हैं, और ये बात यहाँ पे क्लियर होती है। अब यहाँ पे Binance क्या करता है, जब आपने पहले ये सारी बातें क्लियर क्यों नहीं की, क्योंकि आज तक लोग इंप्रेशन में यही थे कि Wazirx जो है Binance का है और इसी कॉन्फिडेंस की वजह से जो है लोग Wazirx पे ट्रस्ट कर रहे थे, क्योंकि Wazirx के अगर फाउंडर्स की बात करें वो तो दुबई में सेटल हो गए हैं। तो ये ये सारी चीज़ें यहाँ पे इसी वजह से ट्रस्ट जो है cryptocurrency पे लोगों का हल्का होता है, या इसी वजह से ये सारी चीज़ें निकल के आती हैं। लेकिन Binance के जो सीईओ हैं सीजी, उन्होंने जो कुछ बातें क्लियर की हैं वो स्टेप बाय स्टेप समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ताकि आप ये डिसीजन ले पाएँ क्या मुझे Wazirx token को होल्ड करना है, क्या मुझे Wazirx exchange पे कुछ वॉलेट पे पैसे रखने भी हैं, ट्रांसफ़र या ट्रांसफ़र कर लेना चाहिए।
अब यहाँ पे देर Binance का जो कहना है वो प्रोवाइड करते हैं सिर्फ Wazirx को सर्विसेज, ठीक है, टेक सॉल्यूशन, यानी कि टेक्नोलॉजी का जो पार्ट है वो प्रोवाइड करते हैं, और यहाँ पे ऑल्सो इंटीग्रेट ऑफ चेन जो ट्रांजैक्शन होती हैं वो करते हैं ताकि जो नेटवर्क फी है वो सेव कर सकें। अब इनकी ये म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हुई होगी। अब एक्वायर के लिए तो उन्होंने क्लियर कर, मना कर दिया, लेकिन उन्होंने कहा है कि हाँ हमारा कनेक्शन है। अब ये क्या होता है हम सबको पता है, 2019 के अंदर नेटवर्क के अंदर बहुत सारी कंजेशन थी और हज़ारों रुपए की जो है ट्रांजैक्शन फ़ी 2019-20 के अंदर लगने लगी थी। तो इन्होंने क्या सिस्टम किया होगा, अपने दोनों एक्सचेंजेस को इंटीग्रेट कर दिया, ठीक है। आपने देखा होगा WazirX to Binance, Binance to WazirX without any cost of network fee आप ट्रांसफर कर सकते हो। और यहाँ से वो हज़ारों रुपए लोग बचाने के चक्कर में Binance से Wazirx पे या Wazirx से Binance पे ट्रांसफ़र कर रहे होंगे। तो ये चीज़ के लिए उन्होंने क्लियर कर दिया कि वो चीज़ थी, और इसी चीज़ को लेके यहाँ पे बात निकल के आई है, जो जो फ्रीज हुआ है कि यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस निकल के आया उसका हिसाब किताब पता ही नहीं है कैसे कहाँ क्या ट्रांसफ़र हुआ। तो ये सारी चीज़ों की वजह से ये सारा चीज़ यहाँ पे चल के आ रही है। उसके बाद में जो सीजी हैं, ये स्टोरी आपको समझना बहुत ज़रूरी है, ये चीज़ें क्लियर होंगी तभी आप जो है पूरे के पूरे कांड को या पूरी की पूरी सिचुएशन को समझ पाएंगे, एनालाइज कर पाएंगे। अब WazirX is responsible all other aspect of the WazirX exchange, यहाँ पे क्लियर कर दिया है। सिर्फ हम टेक सपोर्ट दे रहे थे, ट्रांजैक्शंस इधर उधर कर सकते थे वही कर रहे थे, बाकी सारी चीज़ों के लिए जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो Wazirx exchange की है, यानी कि ज़ेनमाई लैब की है, इंक्लूडिंग यूज़र के sign up, KYC, trading and initiating withdrawals, withdrawal लेना देना, ये सब चीज़ें जो थी, यानी कि आप तरह कह सकते हो ज़ेनमाई लैब या Wazirx जो ऑन करते हैं, डायरेक्टर्स हैं, उनकी थी। तो ये बात उन्होंने वहाँ क्लियर कर दी है। अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट बात है, रिसेंट एलिगेशन जो लगे हैं Wazirx के ऊपर या प्ले-, जो प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर या जो मैनेज करता था ज़ेनमाई लैब, और इन्होंने तो पल्ला झाड़ लिया है, जो डीप कंसर्न है Binance के लिए, और Binance ने कोलैबोरेट किया हुआ है। वैसे भी law enforcement agencies world wide वो करते हैं, और वो खुश होंगे अगर यहाँ पे इंडिया की जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है उनको भी उनकी कोई हेल्प चाहिए होगी या उनके साथ उनको काम करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, सारी बातें करने में। जो Nischal shettly है, ठीक है, जो हम एक्चुअली कहते हैं Wazirx का चेहरा है, जिन्होंने Wazirx प्लेटफॉर्म को बनाया था, ठीक है, फाउंडिंग मेंबर में से एक है, उनका कहना है fact about the WazirX and Binance, उनके हिसाब से Wazirx जो है एक्वायर कर लिया गया था, जैसे 21 नवंबर 2019 को Binance ने भी जो कि जो स्क्रीनशॉट भी मिल जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। WazirX was acquired by Binance, Zanmai Lab is an Indian entity owned by me and my co founder. जो बात करिए ना समीर की और निश्चल की, ये ज़ेनमाई लैब को फाउंडर जो है जो है ओन करते हैं। अब ज़ेनमाई लैब के पास में लाइसेंस है Binance से कि ऑपरेट कर सके INR crypto pair in WazirX.
अब भैया लाइसेंस की मुझे बात समझ नहीं आई, Binance का जो है लाइसेंस से क्या फ़र्क पड़ेगा, इंडियन किसी जो है एजेंसी अथॉरिटी से लाइसेंस थोड़ी ना है। तो ये सारे कंसर्न है, ये सारे जो लूप है ना, कहीं ना कहीं इससे पता चल रहा है कि कुछ ना कुछ तो लोचा यहाँ पर हुआ है। Binance operate crypto to crypto pairs, यहाँ ध्यान रखिएगा Binance जो है crypto टू crypto पेयर्स को ऑपरेट करता है, हम सबको पता है। प्रोसेस crypto विड्रॉवल्स, अब इनका यहाँ कहना है, Binance का कहना है कि भैया हमारा जो है विड्रॉल पे कोई कंट्रोल नहीं है, crypto जो है ट्रेडिंग पे कोई कंट्रोल नहीं है, यहाँ पर हम सिर्फ टैक्स सपोर्ट देते हैं ट्रांजैक्शन इधर उधर करने के लिए। लेकिन यहाँ पे Nischal shettly का कहना है crypto टू crypto पेयर जो ऑपरेट करता है और प्रोसेस जो करता है crypto विड्रॉल वो Binance करता है। अब यानी कि दोनों एक दूसरे पे क्या कर रहे हैं, एलिगेशन लगा रहे हैं। अब इस पे थोड़ा और डीप में चलते हैं क्योंकि इसके बाद में और जस्टिफिकेशन Binance के सीईओ की तरफ से निकल के आई। और यहाँ ये आप मत भूलिएगा, ये सब जो है दुबई में सेटल हैं, इन जो है इंडियन यूज़र जो है भगवान भरोसे इस टाइम पे लग रहा है। काफ़ी हार्ड लगता है सुनने में या बोलने में, और बहुत सारे लोग ट्रस्ट करते हैं। यहाँ पे ये चीज़ उन्होंने क्लियर की है, Nischal shettly ने भी अपना पक्ष रखने की कोशिश की है। You can check this fact by going to the TOS of WazirX, ठीक है। अब यहाँ पे उनका कहना है more facts about WazirX, Binance own WazirX domain name, Binance has root access to AWS server जो क्लाउड सर्वर होता है, Binance has all the crypto assets, Binance has all crypto profits, don't confuse Zanmai with WazirX. अब यानी कि इनका तो कहना है भैया प्रॉफिट हो, crypto एसेट्स हो या डोमेन नेम हो, ये सब Binance जो है आपका यहाँ पर होल्ड करता है, ठीक है। अब ये सारी बात के बाद तो ये जो Binance के सीईओ Wazirx के सीईओ को बोल रहे थे, ठीक है। अब Wazirx के जो हैं वो सीजी को बोल रहे हैं, Binance के सीईओ को। अब उसके बाद में उन्होंने एक और थ्रेड चलाया Binance के जो सीईओ ने। ये सारी बात कॉन्वर्सेशन आपको जानना बहुत ज़रूरी है ताकि आप ये मत समझिएगा कि पैसा है ना तो भैया पैसे का तो खेल है ही, लेकिन जब किसी के ऊपर प्रॉब्लम आती है तो सब अपना पल्ला झाड़ना शुरू कर देते हैं। उनका कहना है कि ट्विटर पे ये डिबेट हो रही है, बड़ा दुख हो रहा है इस चीज़ को समझ के, लेकिन हाँ ये अच्छा भी एक तरह से Binance provide wallet service to WazirX, यानी कि वॉलेट सर्विस मतलब crypto जो है वो आप कह लीजिए वो टैक्स सपोर्ट उनको दे रहे हैं। WazirX domain is transfer to our control, ये भी ठीक है। We were given a shared access of the clouds, AWS accounts होते हैं ना, शेयर्ड एसेस मतलब उनके पास में भी है और इनके पास में भी है। We could shut down WazirX, हम शट डाउन कर सकते थे लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। अब उनका कहना है it hurts user, क्योंकि यहाँ पे यूजर्स का नुकसान है। Binance does not have control on operations including user sign ups KYC. अब यहाँ पे उसके बाद में उनका कहना है Binance के पास में कोई कंट्रोल नहीं है, इंक्लूडिंग जो साइन अप हो रहे हैं, केवाईसी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, trading and initiating withdrawal, withdrawal initiate कर रहे हैं या ट्रेडिंग जो हो रही है, उनका कोई कंट्रोल नहीं है। उनका कंट्रोल आप समझ लीजिए अब उनके पास नहीं है तो ज़ेनमाई लैब्स के पास में है, यानी कि आप कह सकते हैं दो डायरेक्टर्स के पास में है। Wazirx founding team controls that, इन्होंने भी ये क्लियर कर दिया। This was never transferred, ये चीज़, ये जो कंट्रोल था ना, ये सारी चीज़ों का कंट्रोल कभी ट्रांसफ़र किया ही नहीं गया था, डिस्पाइट हमारी रिक्वेस्ट के बाद में। हमने उनको रिक्वेस्ट किया ये सब ट्रांसफ़र करने के लिए, लेकिन उन्होंने ये चीज़ नहीं की थी। The deal was never closed, उन्होंने कहा है क्लियरली उनके ट्वीट के बाद में ये डील कभी हुई नहीं। नो शेयर ट्रांसफर, शेयर जो थे ज़ेनमाई लैब के वो भी ट्रांसफ़र नहीं हुए। जब तक जो, जो एक्सचेंज होल्ड करता है अगर वो ट्रांसफ़र ही नहीं करेगा, आप समझिएगा जो जिसने वो बाय किया है, एक्वायर किया है, तो आप कैसे कह लोगे कि भैया वो उनका है, ठीक है, क्योंकि अल्टीमेटली ये सारी चीज़ें तो मैटर करती हैं। बाकी पेपर खुल के आएंगे, जो एजेंसीज हैं वो और ज़्यादा आगे बताएंगी ये सारी चीज़ें, तो बात चीज़ें निकल के आएंगी। Wazirx founding team maintain control of the operations, जो Wazirx की जो फाउंडिंग टीम है वो ही मेंटेन करती है, कंट्रोल करती है, वो किसको ट्रांसफ़र कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कोई स्कैम हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो अल्टीमेटली कहीं ना कहीं उनका ये कहना है कि ये सारी चीज़ें तो भैया उनकी जिम्मेवारी हुई ना। यहाँ पे Binance के अंदर वर नेवर गिव गेव डाटा और control of users KYC etcetera, यानी कि Binance कभी भी, कभी भी जो है डाटा नहीं दिया और कंट्रोल ऑफ यूजर्स केवाईसी उन्होंने दी नहीं। We would love to work with ED to fix this issue in WazirX, हम जो है ईडी के साथ में काम करने के लिए तैयार हैं अगर यहाँ पर जो है अगर हमारी मदद की ज़रूरत होगी Wazirx के इशू को रिजॉल्व करने के लिए। एक और इम्पॉर्टेंट ट्वीट जो उनका निकल के आया, जो कि कहीं ना कहीं आपको ये इनडायरेक्टली एक चीज़ मैसेज देता है कि भैया अगर आपका Wazirx पे पैसा है तो you should transfer it to Binance. आप Binance पे ट्रांसफ़र कर सकते हो, क्योंकि Binance के सीईओ हैं वो तो ये कहेंगे नहीं कि ऑफलाइन वॉलेट में कर लीजिए या किसी और में कर लीजिए। अगर आपको Binance पे भी कुछ नहीं हो रहा है तो आप सिंपल, क्योंकि one of the biggest exchange है, वन ऑफ the biggest क्या सबसे बड़ा एक्सचेंज ही है आज की डेट में देखते हैं, और बहुत सारे लाखों करोड़ों लोग जो है यूज़ करते हैं उसको, इंडिया के अंदर भी लाखों लोग यूज़ करते हैं। सिंपल सी बात है, अगर आपको Wazirx पे ट्रस्ट नहीं है अपना फंड वहाँ ट्रांसफ़र कर लो, या दूसरा हमारे पास ऑप्शन है कि यहाँ पर्सनल वॉलेट पे या जिस एक्सचेंज पे आप ट्रस्ट करते हो उस पर आप ट्रांसफ़र वहाँ कर सकते हो। वी कुड, हम डिसेबल कर सकते थे टेक सपोर्ट को, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया क्योंकि यहाँ पर यूज़र्स जो हैं कहीं ना कहीं उनके लिए बहुत इशू हो जाता और उनके लिए मैनेज करना बहुत इशू हो जाता। तो अगर आने वाले टाइम के अंदर ऐसे इशू निकल के आते हैं तो भैया आपसे सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि यहाँ से आपके लिए एग्जिट करने में ही इस टाइम पे भला भलाई है। जब चीज़ें क्लियर होंगी, अगर आपको लगता है Wazirx एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, चीज़ें सही होती हैं, फिक्स होती हैं, तो आप दोबारा से उसके अंदर कर लीजिएगा। लेकिन हमारी स्ट्रॉन्ग सजेशन इस टाइम पे यही है कि बेटर है कि जब क्या ऐसे इशू होते हैं उनसे दूर रहो और उसके अंदर जो है आप इन्वॉल्व ना हो, ठीक है। ये सारी स्टोरी निकल के आ रही है। बाकी और कोई भी लेटेस्ट अपडेट निकल के आएगी हम आपको बताएंगे। ओवरऑल सिचुएशन इस टाइम पे ब्लेम गेम चल रहा है और पूरी स्टोरी क्या इसके पीछे की निकल के आई है वो भी हमने आपको इस टाइम पे बता दिया है। बाकी और कोई भी डिटेल निकल के आएगी हम आपके साथ में शेयर करेंगे और हमने अपना भी व्यू यहाँ पे बता दिया है क्या इन सारी न्यूज़ के अंदर यही छाया हुआ है और crypto करेंसी मार्केट के अंदर अच्छा माहौल बना हुआ है और जब ये सब चीज़ें इशू निकल के आते हैं उसकी वजह से थोड़ा और कंसर्न यहाँ बनता है। तो भैया अपना रिस्क को देखिए, सारी चीज़ों को देखिए। Wazirx token को लेके भी बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं, तो बेटर है उससे भी आपको फ़िलहाल दूरी बना के रखनी चाहिए, क्योंकि जब प्लेटफॉर्म पे इशू है तो टोकन पे भी देर सवेर में हो सकता है क्रैश देखने को मिले। आपको क्या लगता है दोस्तों इस पूरे कांड के अंदर क्या है, तो हमें ज़रूर बताइए कमेंट में। आज के लिए इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर कर दीजिएगा ट्विटर, Telegram, व्हाट्सएप जहाँ आपका मन करे, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। ट्विटर Telegram को भी फॉलो कर लीजिए, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अपडेट है हम वहाँ करते रहते हैं, कई बार यहाँ मिस हो जाती है, उसका आप फ़ायदा उठा पाओगे। अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।